Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck triple two. मैं हूँ पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूँ candle wax reading और आज इस रीडिंग का टॉपिक है कि कल रात आपके पार्टनर जिनसे भी आप डील कर रहे हैं ये किस एनर्जीज में थे, किस तरह के थॉट्स में ये कल रात घिरे हुए थे, ये चीजें देखेंगे लेकिन कैंडल वैक्स के थ्रू। बस गाइस, आपको यहाँ पर ये जरूर ध्यान रखना होगा, जो भी रीडिंग होगी वो जनरल, कलेक्टिव और एक TIMELESS READING होगी। मैरिड अनमैरिड कोई भी पर्सन रीडिंग देख सकता है। ऑल साइन बेस्ड रीडिंग होगी, जेंडर स्पेसिफिक नहीं होगा, यानी कि लड़का लड़की कोई भी ये रीडिंग देख सकता है। तो चलिए चेक कर लेते हैं कि कल रात ये पर्सन किस एनर्जीज में थे। ठीक है, गाइड कीजिए universe, please divine, please archangels, please holy angels, please spirit guide, मुझे गाइड कीजिए, बताइए। Please archangel Michael, please archangel Ariel, please archangel Gabriel, please archangel Chamuel, please archangel Raphael, please archangel Metatron, please archangel Uriel, मुझे गाइड कीजिए, बताइए कल रात मेरे व्यूअर्स के पर्सन किस एनर्जीज में थे। यूनिवर्स गाइड कीजिए और बताइए, गाइड कीजिए। कल रात इस पर्सन ने ना अपने चारों ओर पूरी तरह से शांति महसूस करी है, यानी कि इन्हें ऐसा फील हो रहा था कि इनके आसपास ना कोई नहीं है या इनके आसपास कोई ना रहे। यानी कि कल रात ये पर्सन अपने आप को अकेला रखना काफी ज्यादा बेहतर समझ रहे थे, उसमें एक सुकून महसूस कर रहे थे अकेलेपन में। इस पर्सन को कल रात ऐसा फील हो रहा था कि ये ना सिर्फ अपने मन की सुने, कि इनकी खुद की आत्मा इनसे क्या बात करना चाह रही है, खुद की इंट्यूशन इन्हें क्या कहना चाह रही है, ऐसा सुनने का, सोचने का इस पर्सन का बहुत ज्यादा दिल कर रहा था। कल रात इस पर्सन के साथ ऐसा हुआ है कि इन्हें ना मन की शांति नहीं मिल पा रही थी, यानी कि इन्होंने अपने आप को ऐसी जगह पे फील करा जहां पर इन्हें तो किसी तरह की शांति मिली ही नहीं, किसी तरह की सक्सेस नहीं मिली, और अब इन्हें अपनी लाइफ में क्या करना चाहिए, अपनी लाइफ में शांति और सुकून लेकर आने के लिए, उस मामले में ये पर्सन बेहद ज़्यादा सोच रहे थे। उस मामले में ये चाह रहे थे कि ये अकेले बैठकर सुने, और कहीं ना कहीं इस पर्सन ने अपने आप को काफ़ी ज़्यादा अकेला भी करा है। यहाँ पर letter E, E for elephant और एफ फॉर फिश भी दिखाई दे रहा है। आपके पार्टनर के नाम का पहला या लास्ट अक्षर या आपका हो सकता है। ठीक है, यहाँ पे लेटर सी भी दिखाई दे रहा है।
कल रात इस पर्सन ने ना अपने आप को बेहद ज्यादा कमजोर फील करा है। इन्हें ऐसा फील हो रहा था कि जैसे इनकी लाइफ से ना इनकी सारी हिम्मत, इनकी सारी स्ट्रेंथ को इनसे निकाल कर बाहर फेंक दिया है और अब ये बहुत ज्यादा वीक और अकेले पड़कर रह गए हैं। तो इन्हें ऐसा बहुत ज्यादा फील हो रहा था। किसी से भी इनकी इच्छा नहीं हो रही थी कि ये बात करे। मन की जैसे होता है ना कई बार आपका मन नहीं करता कि भाई किसी से भी बात मत करो, तो उसी एनर्जीज में ये थे कि ये अपने लाइफ में ना शांति चाह रहे थे कि भाई मेरी लाइफ में मुझसे कोई बात मत करो, मुझे शांति में रहना है। और उस शांति को भी ये पर्सन पेन की तरह ले रहे थे। उस शांति में भी इस पर्सन को सुकून नहीं मिल पाया है, ये भी चीजें दिख रही है। यहाँ पर letter P, P for parrot भी दिखाई दे रहा है। कल रात ना ये पर्सन काफी ज्यादा जैसे अपना ध्यान किसी एक चीज पर कंसंट्रेट करने की कोशिश कर रहे थे, या तो इन्होंने मेडिटेशन करने की कोशिश करी है या ओवरऑल अपना फोकस जो दिमाग में चैटर चल रही है ना उनसे अलग करने की इन्होंने बहुत ज्यादा कोशिश करी, पर ये नहीं कर पाए, ये भी दिख रहा है। कल रात ना इस पर्सन के मन में ना सुकून नहीं था, शांति नहीं थी। इन्हें ऐसा फील हो रहा था कि मेरी लाइफ में ना सब कुछ होने के बावजूद सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज नहीं रही, प्यार और शांति और सुकून। ऐसा इस पर्सन को बेहद ज्यादा फील हो रहा था। देखिए यहाँ पर लेटर सी भी मुझे दिखाई दे रहा है। आपके नाम का पहला या लास्ट अक्षर या आपके पर्सन के नाम का पहला या लास्ट अक्षर हो सकता है। डेफिनेटली इस पर्सन ने ना कल रात अपने आप को बेहद ज्यादा अकेला और बहुत ज्यादा अकेला देखा भी और कर भी लिया, ऐसी चीजें यहाँ पर दिख रही हैं। ठीक है, गाइड कीजिए यूनिवर्स बताइए। इस पर्सन को कल रात ऐसा फील हो रहा था कि किधर जाए, मतलब किस डायरेक्शन में जाए, किसके पास जाए ताकि इनके मन में सुकून शांति मिल पाए। तो ये पर्सन ना काफी ज्यादा बेचैन तो रहे हैं, इधर गए फिर उधर चले गए, यानी कि एक तरह की बेचैनी इस पर्सन के मन में डेफिनेटली कल रात थी। यहाँ पर नंबर टू, नंबर वन यानी कि जनवरी और फरवरी मंथ आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। Letter M, M for monkey भी दिखाई दे रहा है, आपके पार्टनर या आपके नाम का पहला या लास्ट अक्षर हो सकता है। इस पर्सन ने ना कल रात अपने आप को काफी ज्यादा आइसोलेट वाली एनर्जी में फील करा, घुटन वाली एनर्जी में इन्होंने फील करा। इन्हें ऐसा लग रहा था कि इनके पास जिंदगी के सारे ऑप्शंस होने के बावजूद, सारे डिसीजन इन्होंने अपनी लाइफ के बहुत वाइजली लिए, बहुत सोच समझ कर लिए, स्टिल इनके मन में शांति नहीं है। स्टिल ये पर्सन अपने आप को अकेला रखना चाह रहे हैं।
ऐसी चीजों को भी ये kal raat बेहद ज्यादा रियलाइज कर रहे थे। यहाँ पर टी, टी फॉर टाइगर भी दिखाई दे रहा है। इस पर्सन के मन में ना काफी ज्यादा डर दिखाई दे रहा है, एक डर वाली एनर्जीज दिखाई दे रही है, एक फ्रस्ट्रेट वाली एनर्जीज ज्यादा दिख रही है, जिसमें ये लोगों से फ्रस्ट्रेट हो रहे थे, जो इनके आसपास के लोग हैं, जिनके साथ भी ये अभी इस वक्त में है ना, उन पर इन्हें किसी चीज को लेकर गुस्सा आ रहा हो, जैसे उनसे फ्रस्ट्रेट हो रहे हो, उनकी प्रेजेंस इन्हें पसंद नहीं आ रही हो, ऐसा भी इस पर्सन के साथ हो रहा था। आप खुद देख सकते हैं, देखो वैक्स कैसे गिर रहा है, एकदम जैसे धिक्कार है वाली ऐसी एनर्जीज इसकी आई है। तो कहीं ना कहीं इस पर्सन को ऐसा फील हो रहा था कि अपनी ही लाइफ पर, अपनी जिस तरह की इनकी लाइफ चल रही है ना, उस लाइफ पर, या ये कुछ अपनी लाइफ के लिए कुछ कर नहीं पा रहे हैं, उस पर इन्हें काफी ज्यादा धिक्कार जैसा फील हो रहा था। मुझे काफी ज्यादा चांसेस ये दिख रहे हैं कि आपके पर्सन इस वक्त में जिस भी सिचुएशन में, जिन भी लोगों के साथ इस वक्त में है ना, उन लोगों के बीच में और, और आपके पार्टनर के बीच में ना काफी गंदी यहाँ पर लड़ाई हो रही है, ऐसा यहाँ पे है, ठीक है। मतलब इन लोगों के बीच में काफी कड़वाहट, काफी एक दूसरे के लिए नेगेटिविटी यहाँ पर दिख रही है। तभी ये पर्सन ना अपने आप को इनसे अलग करने में ज्यादा लगे हुए थे। इन्हें कहीं ना कहीं ऐसा फील हो रहा था कि इनकी लाइफ ना टुकड़ों में डिवाइड हो गई है, इनकी लाइफ में सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेस है, सिर्फ और सिर्फ चैलेंजेस हैं, जो भी करना चाहते हैं ना लाइफ में वो इन्हें मिलकर ही नहीं रहनी है, ऐसा भी इस पर्सन को फील हो रहा था। यानी कि अपनी लाइफ को काफी ज्यादा हारा हुआ या अपनी लाइफ से गिव अप करने वाली एनर्जीज में ये दिख रहे हैं, ठीक है। कुछ कुछ एनर्जीज यहाँ पर आपकी भी आ सकती है। यहाँ पर काफी लोग कमेंट करते हैं कि तो आपने हमारी एनर्जीज बता दी, या फिर यहाँ पर ये भी चांसेस है कि जैसी एनर्जीज में आप थे सेम आपके पर्सन भी उसी एनर्जीज में हो। यहाँ पर लेटर ओ भी दिखाई दे रहा है जो आपके पार्टनर या आपके नाम का अक्षर हो सकता है। उसके अलग ये भी दिखाई दे रहा है कि इस पर्सन को डेफिनेटली अपनी लाइफ बिल्कुल कंट्रोल से बाहर जाते हुए फील हो रही थी, या इनके आसपास के लोग इन्हें ऐसे फील हो रहे थे कि इनके कंट्रोल में नहीं है वो लोग, या उनका बिहेवियर जो इनके प्रति काफी रूड, काफी गलत है, वो अब इनके कंट्रोल में नहीं रहा। और इस पर्सन को ऐसा फील हो रहा था कि भाई मेरी लाइफ की साइकिल वो कभी पूरी होनी नहीं है। कौन सी साइकिल? बैड साइकिल कभी भी पूरी होनी नहीं है। उस मामले में भी ये काफी ज्यादा होपलेस हो रहे थे, ठीक है।
देखिए, काफी ज्यादा चांसेस है कि ये पर्सन काफी ज्यादा आपको स्पाई कर रहे थे, क्योंकि जब ये अकेले बैठे थे तो ऑब्वियसली इनका फोकस, इनका ध्यान आपकी तरफ भी जा रहा था, तो इसके चांसेस भी यहाँ पर डेफिनेटली दिखाई दे रहे हैं। आप खुद देख सकते हैं, मैंने वैक्स गिराया और ये इसमें शामिल हो गया, तो डेफिनेटली ये आपको स्पाई भी कर रहे थे, ठीक है। ये पर्सन कल रात बिल्कुल भी नहीं सो पाए हैं, क्योंकि इन्होंने अपने मन में ना किसी तरह की शांति फील नहीं करी है, इसी रीजन की वजह से। किसी चीज का इस पर्सन को ना बहुत ज्यादा बुरा लग रहा था कि इन्होंने ऐसा क्यों करा, क्यों ऐसी गलती करी या ऐसी गलती क्यों खा गई, ऐसी चीजें भी इन्हें फील हो रही थी कि भाई मैंने ऐसा क्यों कर दिया, मुझे नहीं करना चाहिए था। तो ऐसी भी एनर्जीज इस पर्सन की आई है। इन्हें ना कल रात ऐसा फील हो रहा था कि मेरे ऊपर गलत असर डाल रहा है या रही है, मेरी लाइफ पे इसका बहुत ज्यादा खराब असर पड़ रहा है। इन्हें ऐसा फील हो रहा था कि मेरी लाइफ में ना प्यार जो नहीं है, जो जैसे आप देख सकते हो ये दिल बना, लेकिन ये यहाँ पर काफी ज्यादा खराब हो गया ये दिल। तो इन्हें ऐसा फील हो रहा था कि मेरी लाइफ में डेफिनेटली लव लाइफ में कोई ऐसा पर्सन है जिसने जानबूझकर मेरी रिलेशनशिप को खराब करा, गंदा करा और मुझे यूं अकेला तन्हा करा है। तो ऐसा इस पर्सन को ना जब ये अपने दिमाग की बहुत ज्यादा चैटर सुन रहे थे, बातें सुन रहे थे, तो वो इस पर्सन को फील हो रहा था और इसी रीजन की वजह से ये अपने आप को ना स्टक फील कर रहे थे कि मैं आज जो स्टक हूँ, मेरी लाइफ जो उलझी पड़ी है वो इसी रीजन की वजह से है। स्पेशली लव लाइफ जो अधूरी या बेकार हुई है वो सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से हुई है, ठीक है। काफी ज्यादा अपनी रिलेशनशिप को, लव लाइफ को लेकर काफी ज्यादा इनसिक्योर हो रहे थे, उसके मामले में बेहद ज्यादा सोच रहे थे, उसमें कैसे करा जाए, क्या करा जाए, कैसे पॉजिटिविटी लेकर आज आई जाए, कैसे मैनिफेस्ट करा जाए। यानी कि कल रात ये पर्सन अपने आप को ना काफी ज्यादा सवालों के बीच में घेर रहे थे, अपने आप से ही सवाल कर रहे थे और अपने आप से ही उनका जवाब ढूंढने की कोशिश कर रहे थे कि कैसे ये अपनी लाइफ में पॉजिटिविटी लेकर आ सकते हैं, क्या करें ऐसा ये ताकि लाइफ में इनकी पॉजिटिविटी आ जाए। तो ऐसा भी इस पर्सन के साथ काफी ज्यादा हुआ है कल रात। देखिए, इन्हें कल रात ऐसा फील हो रहा था कि डेफिनेटली मेरी लाइफ में कोई ना कोई तो मेरी जीवन में जहर घोल रहा है। ये चीजें भी इन्हें फील हो रही थी। और वो क्यों हो रही थी? क्योंकि ये सुकून नहीं मिल रहा था इन्हें, तो इनके मन में ना काफी गलत गलत विचार आ रही थी, चाहे फिर इनकी लाइफ में कोई हो ना, लेकिन इस पर्सन का दिमाग ना काफी तरफ घूम रहा था, काफी तरह के उल्टे सीधे ख्यालों के बीच में ये फंसे हुए डेफिनेटली नजर आ रहे थे और उसी चीज के लिए रिसर्च करते हुए भी नजर आ रहे कि भाई ऐसा कोई हो सकता है क्या, कौन है ऐसा। तो उस तरह से सवाल अपने आप से ये पर्सन kal raat काफी ज्यादा करने में डेफिनेटली लगे हुए थे। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि ये पर्सन, इस पर्सन के साथ क्या है ना, इन्होंने अपने आप को ऐसा बना रखा था कि मल्टी टास्क कर सकते हैं, काफी लोगों को एक साथ डील कर सकते हैं, काफी चीजों को एक साथ संभाल सकते हैं। लेकिन इस पर्सन को ना kal raat ऐसा फील हो रहा था कि भाई मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं कुछ नहीं कर सकती, जो मैंने अपने लिए सोचा या मैं जितना ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हुआ या हुई, उसके मुकाबले मैं, मेरे में वन परसेंट भी हिम्मत नहीं है, गट्स नहीं है, मैं कुछ भी लाइफ में अचीव नहीं कर सकता या कर सकती। तो वही चीज हो गई ना कि अपने आप ही ये पर्सन काफी ज्यादा होपलेस फील कर रहे थे, बहुत होपलेस हो रहे थे। काफी ज्यादा चांसेस है कि इस पर्सन को ना किसी तरह का हेल्थ इश्यू भी हो, किसी तरह का जैसे दिमाग में काफी कॉन्फ्लिक्ट ये पर्सन चलाते रहते हैं, तो हेडेक हो, बैक पेन हो, तो इसके चांसेस भी मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं, ठीक है। देखो ये पर्सन डेफिनेटली चाहते हैं कि भाई चीजें सही हो जाएं, सॉल्व आउट हो जाएं, लेकिन इस पर्सन ने kal raat इतने सारे सवाल अपने मन में चलाए हैं जिसमें से इस पर्सन को एक भी सवाल का जवाब नहीं मिला है। ये भी चीजें हैं, ठीक है। एक भी चीज का ये पर्सन सॉल्यूशन नहीं निकाल पाए हैं, इतने सारे सवालों को जरूर इन्होंने निकाल लिया है, जो शायद ये निकालने में भी कभी बैठे भी नहीं हो, कभी इन्होंने सोचा भी नहीं हो, वो सब चीजें इन्होंने बहुत ज्यादा kal raat सोची हैं। देखिए यहाँ पर ऐसा भी दिख रहा है इस पर्सन ने ना अपने आप ही ऐसा फील करा है कि इनका दिल टूट गया है, इनके दिल के टुकड़े टुकड़े हो गए हैं और उसकी वजह ये अपने आप को ही मान रहे थे। ये भी चीजें हैं कि जो भी अगर आज इस हालत पे ये पहुंचे हैं कि इनके मन में शांति नहीं है, इसके कसूरवार भी ये खुद ही हैं। ये भी चीजें ये काफी ज्यादा सोच रहे थे और उसका प्रेशर भी ये पर्सन अपने ऊपर ही डाल रहे थे। तो kal raat इस पर्सन की ना काफी ज्यादा फ्रस्ट्रेट गई है, काफी ज्यादा सवालों के मामले में सोच सोच कर ही इस पर्सन की kal raat डेफिनेटली गुजरी है। तो चलिए आपके पर्सन के ना मैसेजेस देखते हैं, क्योंकि ये बेसिकली kal raat आपको स्पाई कर रहे थे, तो ये चेक करते हैं कि आखिरकार आपसे क्या कहना चाह रहे थे जो आपको स्पाई कर रहे थे, ठीक है। राइट कीजिए बस बताइए।
गाइड कीजिए बताइए, गाइड कीजिए बताइए। चलिए चेक कर लेते हैं। देखिए, मैंने आपको बोला कि kal raat इस पर्सन को अपने किसी डिसीजन पर बहुत ज़्यादा रिग्रेट हो रहा था, तो वही आया है कि ये आपको स्पाई कर रहे थे क्योंकि ये आपसे कहना चाह रहे थे कि इन्होंने कोई गलत डिसीजन ले लिया है पास्ट में। You are my soulmate. kal raat इस पर्सन को आपके और अपने कनेक्शन के मामले में ऐसा फील हो रहा था कि आप लोगों का सोलमेट कनेक्शन है। इन्हें ऐसा लग रहा था कि जो इनके लाइफ में इस वक्त में है ना, वो इनकी गलतियों की वजह से है, जो मैं आपको ऑलरेडी बता भी चुकी हूँ। और ये आपसे कहना चाह रहे थे कि आप ना इनसे ज़्यादा बेहतर पर्सन अपनी लाइफ में डिजर्व करते हो, इन्हें नहीं। I will come back and then we can fight again. तो इन्हें कहीं ना कहीं इस बात का रियलाइज हो रहा था कि जब ये आपके पास आएंगे तो आप डेफिनेटली इनसे लड़ोगे। तो ये आपसे कहना चाह रहे थे, जो स्पाई कर रहे थे कि ये आपके पास आएंगे तो आप इनसे लड़ सकते हो, जो भी आपके मन में इनके लिए भड़ास है वो बिल्कुल निकाल सकते हो। I have been working all day, want to keep busy. तो ये आपसे बेसिकली ये कहना चाह रहे थे कि अब इन्होंने अपने आप को पूरी तरह से काम में झोंक लिया है, अपने आप को पूरी तरह से बिजी कर लिया है, ठीक है। I have looked you up online, तो मैंने आपको यही बोला और इसीलिए हम मैसेजेस निकाल रहे हैं कि आपसे ये कहना चाह रहे थे कि ये आपको ऑनलाइन काफ़ी ज़्यादा चेक करते हैं, ठीक है। I love you, ये आपसे बेहद ज़्यादा प्यार करते हैं, आपसे ऐसा कहना चाह रहे थे। All the songs remind me of you, तो ये आपसे कहना चाह रहे थे कि हर एक गाना इन्हें आपकी याद दिलाता है। तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि आपका कोई पर्सनल सॉन्ग है जो सिर्फ आपके और इनके बीच में है, जो ये अक्सर गुनगुनाया करते हैं और इन्हें वो सॉन्ग कहीं ना कहीं आपकी याद भी दिलाता है। चलिए आपके लिए गाइडेंस के कार्ड्स और निकाल लेते हैं कि आपको क्या करना चाहिए जो भी सिचुएशन आई है इस मामले में। गाइड कीजिए यूनिवर्स, बताइए। पहला आया है tower, red, phoenix and escapist. देखिए, मुझे यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन ने जो पास्ट में डिसीजन लिया था ना, उसके लिए आपने इन्हें आज तक माफ नहीं करा है और उस चीज को आप बार-बार सोच सोच कर अपनी लाइफ में टावर मूवमेंट लेकर आते हो, बार-बार अपनी लाइफ में नेगेटिविटी को मैनिफेस्ट कर रहे हो, बुला रहे हो बार-बार अपने दुख को, यानी कि वही चीज को बार-बार रिपीट एंड रिपीट मैनिफेस्ट कर रहे हो कि इस पर्सन ने गलत डिसीजन लिया, इस पर्सन ने आपकी बजाय किसी और को सेलेक्ट किया, ये चीजें बार बार आप अपनी लाइफ में दोहरा रहे हो और उसे अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट करके बुला रहे हो, जो कि नहीं करना है आपको, क्योंकि वो भी बार बार उन चीजों का रिग्रेट तो ले रहे हैं लेकिन उसके आगे का कोई स्टेप नहीं ले रहे हैं जो कि है आपकी तरफ बढ़ने का। तो आपको ये चीजें मैनिफेस्ट नहीं करनी है, उस चीज को बार बार नहीं बोलना है, क्योंकि यही चीजें आपकी लाइफ में टावर मोमेंट को लेकर आ रही हैं। बजाय उसके आपको अपने आप को रिलैक्स करना है और आपको अगर मैनिफेस्ट करना है या बोलना है तो जस्ट उल्टा बोलना शुरू कर दो कि इस पर्सन ने मेरी तरफ लेने का निश्चय कर लिया है, ये अब मेरी तरफ आ रहा है या रही है। जस्ट अपोजिट आपको बोलना है ताकि वही चीज आपके पास आ जाए, ठीक है। उसके अलग आपसे ये बोला जा रहा है भाई आप ना अपने आप को सेफ रखो, अपने आप से प्यार करो, अपने आप को बिजी करो, अगर हो सकता है तो मैनिफेस्ट करो। मैजिक आपके ही हाथों में है, मैजिक आपके ही दिमाग में है, तो वो चीजें आप करो, ठीक है। बजाय गलत सोचने के अब सही सोचो जो आपको चाहिए लाइफ में अपने, तो वो चीजें सोचो और वो चीजें तभी कर पाओगे जब आप पूरी तरह से इस पर्सन को माफ कर दोगे और इसकी जगह ये बोलोगे कि इसने ना सही डिसीजन लिया मेरी तरफ आने का, देखो ये मेरी तरफ आ गए हैं, आ गया है इस तरह से, ठीक है। बेसिकली आपके पर्सन की तो एनर्जीज काफी ज्यादा डिस्टर्ब और काफी ज्यादा सवालों के बीच में घिरी हुई नजर आई है। तो I hope आप इस रीडिंग से अपने आप को कनेक्ट कर पाए होंगे, आपको किसी तरह की कोई क्लियरिटी मिली होगी। अगर आपको रीडिंग पसंद आती है, आप इस रीडिंग से अपने आप को कनेक्ट कर पाते हैं तो प्लीज बताइएगा जरूर, और चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि इसी तरह से नई नई रीडिंग्स, नए नए टॉपिक्स मैं आपके लिए लेकर आ सकूं और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यूं ही बना रहे। आज के लिए बस इतना ही। Okay, bye bye.